विप्रवर, मेरे इस अपराध का प्रायश्चित क्या है और इसके लिए आप मेरे को कोई भी उपाय या नियम बताइए। राजा रोमपाद के वचन सुनने के पश्चात वह वेदों के पारंगत ब्राह्मण विद्वान ने यह सलाह दी कि विभांडक के पुत्र राजन, आप उनको किसी भी उपाय से यहाँ पर इस राज्य में लेकर आइए। विप्रो ने राजा से कहा, आप ऋष्य श्रृंग को यहाँ पर लेकर आइए और उनका सत्कार कीजिए। और उसके पश्चात वह वेद पारंगत ब्राह्मण जो विभांडक के पुत्र हैं, विधि प्रकार उनका विवाह अपनी कन्या शांता के साथ कीजिए। विप्रों के वचन सुनने के पश्चात राजा चिंता में डूब गए और वह सोचने लगे कि इस शक्तिशाली महर्षि को मैं किस प्रकार से इस राज्य में लेकर आऊंगा। उसके पश्चात राजा ने मंत्रियों के साथ निश्चय किया कि पुरोहित और मंत्रियों को सत्कार पूर्वक वह ऋष्य श्रृंग और विभांडक मुनि के पास भेजेंगे।